आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Gmail Se Message Kaise Bheje, यानी Gmail Se Message Kaise Send Karen. अगर आपको भी अपने मेल से यानी Gmail Se Kisi Ko कोई मैसेज सेंड करना है तो कैसे किया जाए, आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में ये वाला एप्लीकेशन ढूंढ लेना है। तो इस वाले एप्लीकेशन को ढूंढिए और ओपन कर लीजिए। नीचे आपको मिलेगा कंपोज या आपको मिलेगा प्लस का आइकन, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पे आपका जीमेल आईडी आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा टू, यहाँ पे आपको उसका मेल आईडी एंटर करना है जिसको आप मेल सेंड करना चाहते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं अपना ही दूसरा मेल आईडी एंटर कर देता हूँ। कर दिया है मैंने। यहाँ पे आपको मिलेगा सब्जेक्ट कि आप किस वजह से मेल सेंड कर रहे हो, आपका पर्पस क्या है। मैं करता हूँ यहाँ पे पीडीएफ फाइल, क्योंकि मुझे एक पीडीएफ फाइल भेजनी है। कंपोज मिलेगा, इस पे आइए और अगर आपको कोई बातें लिखनी है या करनी है तो आप यहाँ लिख सकते हैं, वरना छोड़ सकते हैं। तो मुझे पीडीएफ अटैच करके भेजना है बस, मुझसे ज़्यादा कुछ नहीं बोला है, बोला है सिर्फ पीडीएफ सेंड कर दीजिए। पिन के निशान पे हम टच करते हैं। अगर आपको कोई पीडीएफ या फ़ोटो अटैच करना है तो पिन के निशान पे टच करें, अटैच फाइल पे जाएं, थोड़ा सा इंतज़ार करें। यहाँ पे आपको मिलेगी तीन लाइन, इस पे आपको टच करना है, आपको मिलेगा डॉक्यूमेंट, या इमेज है तो इमेज में आइए, वीडियो है तो वीडियो में आइए, पर डॉक्यूमेंट में मेरी फ़ाइल है, पीडीएफ है। यहाँ पे ये रहा पीडीएफ फाइल का फोल्डर, इसे सिलेक्ट करता हूँ मैं। सिलेक्ट करने के बाद ये पीडीएफ आ चुका है, इसे सिलेक्ट करता हूँ। पीडीएफ मेरा अटैच हो चुका है। ऐसा फ़ोटो भी अटैच कर सकते हैं और सब कुछ करने के बाद, चेक करने के बाद इस वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है और आपका मेल सेंड हो जाएगा। तरीका सिंपल है, बस आपको ध्यान रखना है कुछ चीज़ें। सबसे पहले अपना मेल आईडी आपको एंटर करना है, वो तो अपने आप ही हो जाता है, और जिसको आप मेल सेंड कर रहे हैं उसका भी मेल आईडी आपको एंटर करना है। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।